बच्चों आपको 12.2 सुरू हो चुका है क्लाफ नाइन्थ कमेथ एक सरसाई 12.2 ऑपन करिए जल्दी से आपको एक चित्र दिख रहा है स्क्रिन पर क्या कह रहा है इसमें एक पार्क चतुर्भूज एबी सीडी की आकार का है एक पार्क है पार्क जानतों जहां लोग जाते है बैटते हैं डीटते हैं जूड़े चोटे बड़े हो जाओ कि पता चले का पार्क में क्या क्या होता है एक सरसाई जो करा है लोग दोड़ते भी है मिलने-milने भी जाते हैं तो समझ यह सुरूज की आकार का है जो कि आपको दिख रहा है कि इसमें कॉंड जो सी है वो 90 प्ल डी खत्र का मুठ चेर रेक्स के लिए मैं यद्व का इसका पूझीं ने उसके लिए पहले आपको समझना पड़ेगा कंदर सब्सक्राइब तो आपको बताता हूं doc हम liabilityके अगर में इसका पूरे के इरिया निकालना है तो हम तिर्भूज BCD और तिर्भूज ADB या फिर ABD दोनों का अलग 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 अरिया निकाल कर जोड़ देंगी ठीक है दोनों तिर्भूज का अलग अलग छेत्रफल निकाल कर जोड़ देंगे तो हमारा पूरे-पूरे का क्या आएगा फार्क का छेत्रफल आजाएगा उ तो समकोंट तिर्भूज का छेत्रफल का सूत्र भी आसानी फिल लग जाता है एक बटा दो आधार गुड़े उचाई यानि इसमें हाइट दी गई होती है ठीक है तो इसको तो एरिया हम आराम से फाइंड कर लेंगे लेकिन इसमें एक चीज करना है एक चीज का करना है आधा का प्रग्लम तो समकोंट तिर भूमस के ़िए चली नहीं में तो दी अराम प्लिए और आधार नहीं गें तो इस तरह के यह यही हीरोन का सुत्र लगाया जाता है हीरोन का सुत्र लगाएंगे उसके लिए तीनों भूजाएं पता होनी चाहिए तो हमें बीडी भी निकालना पड़ेगा उसको बाद में निकालेंगे पहले लिखिए जो इंपॉर्टन बात है लिखिए चतुरभूज या फिर बुटरभूज परूज है यह फार्मूल fel इंग्लिच वालें ऑसे लिख सकते हैं सब्सक्रकाणे। इकवल अपलश अफाइबि डिलस पलस अपाइब सीडि नीकाल लेंगे इन दोनों को अलग니 नीकालके ठीका सिंगी तैक यहां पे लिखो कि एरिया वियसट इकवल रिखेंगे तिर्भूच बी सीडि का शेत्र्फल बराबर एक बटा दो आधार गुड़े उंचाई यानि बेस गुड़े हाइट तो देखो एक बटा दो बेस इसमें 12 दिया है हाइट इसमें 5 दी गई थी यह कार्ट देंगे सिर्फ मीटर मैं कि अगर हमें इसका वहीं उसका फहले दो दो refers बटें लेकिनसस कपाले निकालन पढ़ेगा लिको नीचे कि अधिया है कि हमें भ्हुंजा बीडी चाहिए 9 8 लेकिन अग चाहिए किसके लिए तिर्भूज यह के लिए वाले त्रभूज़ की सहटा से बीडी निकालर नहीं पाएंगा असान नहीं क्योंकि वह समकोन तिरभूज तो है नहीं और यह तो क्लियर है कि समकोन तिरभूज है और भाई यह बूजा दोनों में common है तो हम नीचे वाले तिरभूज की साहता से जो समकोन वाला है पाइथागोरस लगा करके पाइथागोरस पर्मिये बीडी फाइंड कर लेंगे ठीक है तो लिखो बीडी के लिए नीचे लिख लो भूजा बीडी के लिए उतना लिखने के बाद के लिए पाइथागोरस पर्मिये से लिख लो भाई या लिख लो पाइथागोरस पर्मिये से क्या होता पाइधा गोरस का पर्मिय आपको पता है कि करण का स्कॉयर इक्वल आधार का स्कॉयर धन लंब का स्कॉयर होता है ना करण का स्कॉयर मतलब हाइपोटेनियस का स्कॉयर यह यह का स्कॉयर इक्वल लंब का स्कॉयर यह परपेंडिकूलर का स्कॉयर प्लस बेस का स्क यह होता हमाometer इसलिए इंगलिस में लिख दिया कि अब इसमें देखो बाबु जो आपका यह bc d दीया तिर्बुच बेस बाइसे है ने यह यह निनि लंब क्या है 4 यह है तो हाइपोटे लिसा में प्रक लिफ हैं कि सब्सक्राइब में रखना कहई NOT है ठीक है अब यह इतना गंदा को काहे को लिख रहा है पचंप पचीस बाराबर हमें 144 यह 169 आजाएगा अगर यहां से आप यह का बैलू फाइंड करोगे करच्छा नौ में पहुंच चुके हो तो यह का मान 13 आजाएगा क्यों क्योंकि 13 का स्कॉर 179 होता है आप कह सकतो यह 13 आ एबीडी वाले में चित्रफल वाला सुत्र लगा देंगे हिरोन वाला और निकाल लेंगे दोनों को जोड़ देंगे यह 30 आया याद रखना मैं इसको पूरा मिटा रहा हूं वीडियो करोंक करके लिखना चाहो तो लिख लो अभी हम बाद में इसको लाके जोड़ेंगे ठ चल्दी लिख लो पंकज कुमार कमेंट आरहा बन्हाव चलोड़न के लिके लिख लो टेंième हिरोन फार्मोला रहेंगे ही ळोन परमूला आप सभी को अच्छे संसे कि अभी तक वह रहा हूं चयप्टर का नाम है है तो सबसे पहले यह का वैलू फाइंड करेंगे सारी भुजाएं आप ले लो तेरा नौ और आठ तेरा नौ प्लस आठ अपान कितना है टू यह कमान निकालोगे सीधा-फिधा आएगा तसमलों में आएगा नवाट सतरा कितना हो जाएगा तीस ना इस बटा दो बराबर पं यस इन्टू यस माइनस ए यस माइनस भी यस माइनस सी यस कमान पंदरा आ गया है तो पंदरा माइनस पहली भुजा मालो तेरा पंदरा माइनस दूसरी भुजा नौ और पंदरा माइनस तीसरी भुजा आपका कितना है आठ इनका सबका क्या करोगे वर्गमुल फाइंड कर तो यह 15 गुड़े 2 गुड़े 6 गुड़े 7 इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं न अब इनको तोड़ लीजिया लग लग इनका वकुल मिला के वर्गमूल निकालना हमें हल करना है हल करने का मैं थोड़ा सा आसान तरीका बता दे रहा हूं समझे लो बैठा देखो इनको तोड देंगे चोटी चोटी बुझा में तीन गुड़े 5 कर दो कुछ होगा क्या नहीं होगा इनको जब तीन गुड़े 5 कर देंगे और इनको दो गुड़े 3 कर देंगे तो एक तीन इसमें मिलेगा एक तीन इसमें मिलेगा तीन तीन का जोड़ा बन जाएगा इसमें से एक दो एक दो यह तो इसका जोड़ा बन जाएगा तो चलो इसको लिख लो यहां के बाद यहां आजाओ इधर फाइड में ठीका इधर आजाओ दिख रहा ना उधर क्लियर समझो 15 को हम लिख सकते हैं बाबू तीन गुड़ा पांच ठीक है फिर दो है ना तो दो को ऐसे लिख दीज यह यहां यह तो एक ठीक तीन यह है जोड़ा बन गया एक तीन बहर आ गया यह ढवाम यह बार आगया यह इन्दर के आप अंसर आरा यह लेकिन आभी समूं में मानंगมา करेंकर आप कुछ क्लियर कर लिजिए क्योंकि हमें इसे जोड़ना है ठीक है तो मैं उपर फाइड में कर देता हूं समझ के चलोगे तो बेहतर रहेगा आगे रख दूं क्या इसका मान 5.91 सम्थिंग आएगा ना जल्दी से कर लो इतना लिख लो मैं मिटा के लख देता हूं छोटा सा लगेगा चलो जल्दी करो वीडियो को रोंग कर लिख लिजिए नहीं समझ में आ रहा है तो वीडियो को टेच करिए इसक्रीन पर रोंग किये फटा फट ठीक है आप क्या करेंगे बस नीचे जो है नाइन वन सम्थिंग आएगा लगभग में गुड़ा कर लीजिए चाहिए आप लोग देख लीजिए इनका फाइनल में जब आप करोगे मल्टीपाल तो 33.46 सेंटीमीटर का स्कॉयर आएगा इक वाका कितना था 30 आया था न 20 taking unart जोड़ेए थिक है दोनों को जोड देंगे आपका अंसर आ जैगा फाइनल लिख लो जल्दी से हो गया देखो अब हमें दोनों तिर्भूज का छेतरफल मिल गया है अब हम इसको क्या करेंगे इसमें रख करके मान निकाल लेंगे जो हमें निकालना था चतुर्भूजा कार पार्क का छेतरफल हमें मिल जाएगा समझो आओ A B C D का छेतरफल अभी अभी मिला है 33.46 B C D का पहले ही निकाला था 30 मिला था final में जोड़ दोगे 63.46 cm square चूकि यह क्या है छेतरफल है तो 35 मिला था कितना मिला था जोड़ो गे ना इसको यह कितना मिला था, 33 मिला था, 35 मिला था, अभी 33 है तो मिला था, क्यों, मल्टिपल करके दिखाऊं क्या, मल्टिपल कर लो, यह मुझे कुछ गलत लग रहा, देखो कैसे, देखो पाबु, अभी आपका यह 6 आया था, कुड़ा 35, इसका मान 5.91 न, यह गलत लग रहा है, 6 कम 6, 35, 35, 35, 35, 35, यह 35.46 आना चाहिए, 33 नहीं, यह मल्टिपल करने पर क्लियर हो रहा है, तो यह आपका 35 आएगा, आपका 35 की जगा, फिर यह 65 हो जाएगा, ठीक है, यह आंसर हो गया, देखे, लग बग में आएगा, चुकि जो इसकी मान है, यह अंडरूट 35 वाला यह लग अगर आपने इस तरीका किया है, तो ठीक है, तो बच्चों, इसी के साथ आपका यह कोश्चन खतम होता है, अगर कोई भी डाउट है, तो आप कमेंट करके बताए, अगला कोश्चन बस थोड़ी ही देर में आपको मिलेगा, ध्यान दीजिए, स्क्रीन पर, इसमें एक चित अगरेटरल, ABCD, साइड्स आर गिवन, इंगलिस मैं ऐसे बोलेंगे न, भूजाएं दी गई हैं, जिनमें AV 3 सेंटिमेटर, VC 4 सेंटिमेटर और CD, 4 सेंटिमेटर, DA 5 सेंटिमेटर और AC 5 सेंटिमेटर आर गिवन, ओके, चली मैं एक फिगर बना के आपको दिखाता हूं, इसम में दो तिर्भूज आपको दिख रहा है, एक ABC, एक ACD या ADC, दोनों तिर्भूज का अलग-अलग एरिया निकालोगे, उनको जोड़ दोगे, और वही कौडरेटरल का एरिया हो जाएगा, ठीक है, दोनों तिर्भूज अलग-अलग प्रकार के हैं, एक समकोंड तिर्भू है, तो एक में आप 1 upon 2 base into height formula लगाओगे, और दूसरे वाले में आप हिरोन का सुतर लगाओगे, यह फिगर आपको दिख रहा है न, ध्यान दीजिए, वही मैंने बना लिया है, ABC और आपका ADC, ठीक है, तो पहले इस वाले चित्र का आप क्या करेंगे, एरिया फाइंड करे यहाँ पर लिखेंगे, चतुर्भूज ABCD का छेतरफल बराबर, तिर्भूज ABC का छेतरफल प्लस तिर्भूज ADC का छेतरफल, लिखिए, area of quadrator ABCD equal, area of triangle ABC, प्लस area of triangle ADC, देखिए, फिगर बन गया है, जो मैंने कहा हो लिख दिया गया, ठीक है, ओके, अब सात्यों हमें यह देखना है कि जो तिर्भूज ABC है ये समकोन तिर्भूज है भी या नहीं है तिर्भूज ABC जो इसमें दिखरा ये समकोन है या नहीं है इसको हम ट्राइ कर सकते हैं पाइथा गोरस पर्मिय लगा करके अगर पाइथा गोरस का पर्मिय लागू होता है तो लिख देंगे फिर बूज ए बीसी में पिरूभू ए 25 में इसमें मनले ते हैं कि कौणी क्या है समपूर है वैजamiliar अगर वी सम कोर ए तो आधार एब हो गया कॉर्ण मैं 2 5-7 लंब हो गया 2 गया तो मान लेते हैं इसमें क्या है बाबू इसमें कोड़ भी बराबर 90 है हम मान रहे हैं तो इसमें आपका AC का स्कॉयर एक्वल AB का स्कॉयर और प्लस ये BC का स्कॉयर होना चाहिए AC का वैलू 5 दिया है AB 3 दिया है और BC ये भी 5 दिया था 4 दिया था ठीक है ओके ये 25 ये 9 प्लस 16 अगर यहां से आप देखो तो ये बराबर आ रहा है यानि इस पर पाइथा गोरस का पर्मिय अप्लाई हो रहा है तो बीकन से हम कह सकते हैं कि और पाइथा गोरस पर्मिय लागू हो रहा है आता या एक समकौर्ण तीरभूज है कि आब सामकौण तीरभूज का च्यटरफल बराबर लगा दिजिए और लगाने के बाद इसका च्रफल निकाल लीजिए छीख है इसका छोड़ दो autres और दीजिए Panther Richmond तीरभूज में पाइथागोरस पर्मिय लागू हो रहा है अता है यहां एक समकोंड तिरभूज है अब अब समकौन तिर्भूज समकौन तिर्भूज ए बी सी का छित्रफल बराबर एक बटा दो बी इंटु एच यानि बेस इंटु हाइट ठीक है ध्यान रहें आपको जितना मैंने बोला हिंदी उसको लिख जरूर लेना लीकेज नीचे ठीक है तो देखो बिट्टा बाबु भीया इसमें वन अपान टू बेस इसमें थ्री है थ्री यानि बी एबी हाइट यानि बीसी बीसी फॉर है यह दो से कट गया तो सिक सेंटीमीटर स्कॉयर आएगा कितना आएगा छे सेंटीमीटर स्कॉयर यानि तिर्भूज एबीसी कितना आया छे सेंटीमीटर स्कॉयर ठीक है यह आपका हो गया पहला अब एसीडी का छेत्रफल निकाल लो एसीडी का एरिया फाइंड कर लिजिए इसको मिठाता हूं मैं जल्दी करिए इतना करने के बाद नीचे जो बोला लिखके फिर इसको लिखना यह निकल गया इसको याद रखना अभी लाश्ट में जोड़ देंगे चलो अगला देखिए A C D काृधफल निकालेंगे इसमें एक चीज आप समझ लिखिए ट्राइंगल जो A C D है या A D T aba ये के एक संबाहू यह संबाहू ए न और बदुबांगू तो है सांभा में नहीं ना संभाह कोण göst और इसमें हम ही रोन का सुथर लगाते हैं ठीक है बाबू he dot अब olan formula लगाएंगे रोन formula से ही इसको निकाला जा सकता है बाकिया और कोई तरीका नहीं है तो यह होताई यह से into yes minus A yes minus B yes minus C ध्यान दीजिए इसमें A B C का आपका तुसारा मान दिया है आपको दिखी रहा तीनो A मान लो इसको B इसको C लेकिन yes का मान नहीं दिया है तो भाईया बाबू इसमें f निकालो छोटा फाइं yes का मान निकालो के कितना जाएगा भाई A plus B plus C होता है न अपांटू होता है तो दस चार चौदा बटा दो बराबर साथ सेंटीमीटर यह आगया आपका सेमी पेरिमीटर यानि अद्ध परिमाप अब यह साथ आगया आप इसको हम हल कर सकते हैं अराम से इजली ठीक है यह सका सब्लाश बैलु 7-9 चलो हम अफ्लीद भुजा माल लेते एक को फीर पांच है झाल कर égalँ इसमाद है धीका दूसरिंट लो त्हीं पांच है यहें गपिकूली वैड्यक मानें अगर अगर इन को आप में हल करोगे तो आपको क्या मिलेगा पता है कि इतना मिल रहा है कुछ करके देखो तो का जोड़ा बन जाएगा बाहर आ जाएगा तो दो अंडरूट साथ सेंटीमीटर का स्कॉयर यह इसका अंसर आया ठीक है लिख लीजिए फट से आगे बढ़ें जल्दी नोट करिए स्क्रिन साट ले लीजिए बच्चों बहुत जल्दी करिए स्कॉर्ण बच्चों माफी चाहते हैं देखो इसमें थोड़ा से गडबड हो रहा है थोड़ा से गडबड हो रहा है कि यहां पर आपने सब्ट्रे किया सेबन मैंसे फोर जाए गया थिरी आएगा ठीक है वन नहीं आए पिर आएगा तो आप यहां पर ध्यान दो दो का तो जोड़ा बनके निकल गया लेकिन छोड़ा नहीं बन रहा ए लेकिन ौर तीन गर गुडा कर दीजिए दो आपका यह नाइन पॉइंटं वन सिक्टमीटर के लगभग आएगा तरदा है जै अव्य में आ कि देखिए kinda तो लाइश तक लाइश देखना चाहिए बीच में मिस नहीं करना चाहिए अगर बीच में आपने मिस कर दिया तो आप इसी गड़बड़ी में ही अटक जाएंगे तो इफ लिए पूरा देखना चाहिए ठीक है ओके अब यह 9.16 आ गया एक आपका पहला क्या आया था ओनली 6 आया था चलिए फाइनल लिख लेते हैं जल्दी करिए चलिए हो गया डन चलो 9.16 आया है याद रखना क्या आया है 9.16 ओके ठीक है एवी सी का च्छेतरफल 6 सेंटेमीटर यह 9.16 सेंटेमीटर का स्कॉयर फाइनल में नौचा 15 दसमलो 16 सेंटेमीटर का स्कॉयर देखिए यह मान लगभग में होता है क्योंकि जो वर्गमूल निकाला था वो लगभग में आया था अगर आपने सा अर्था कंक और कोटिमान पढ़ा है तो उसके अकार्डिंग अगर इसे हम लगभग वाउट में लिखें तो 15.20 सेंटेमीटर स्कॉयर इसका अंसार आ रहा होगा नहीं ना नियक्ट कुश्चन पर आगे बढ़ें चलो अगला कुश्चन देखो तीफरा जल्दी तो बच्चों एक्सरसाइज 12.3 आपका चल रहा है नहीं नहीं 12.2 चल रहा भी 12.2 में कुश्चन नमबर 3 चलेगा आज ठीक है 3 के बाद 456 सभम आपको करवाएंगे इसमें इसको समझने के लिए हम आपको एक रियल का फिकर दिखाएंगे आप इसे समझें इनको हटाइए देखिए यह एक चित्र है एक जहाज कागज का बनाई की है जिसमें नीचे की जो साइड दो सेंटीमेटर दी गई थी आप इनका नामकरन कर सकते हो अपने हिसाब से कुछ भी या ना करो इनको अ आपका आयज जैसे लग रहा है यह तो क्या करेंगे बच्चों जितने भी भाग बनें हैं सभी भाग का अलग अलग एरिया निकालेंगे और जो सबका एरिया आ जाएगा चोड़ देंगे वह टोटल कागज का एरिया होगा एना दिखिए पहले भाग का छेतर फल बराबर यहां पर हल लिखिए है हल पहले भाग का छेतर फल बराबर क्या होगा देखो आप सभी जानते हो बच्चा कि जो छेतर फल का सुत्र होता है बहुत अच्छे जानते हो अंडर रूट यह और यह माइनस ए यह माइनस भी ऐस माइनस सी यह आपका फर्मूला होता है कि देखो समझो यह हागे नो अब सवाल यह है कि इसमें यह कहां रखेंगे देखो पहले भाग का छेतर फल यह हमें इसका एरिया निकालनी है यह 5 cm देख लो यह भी 5 है और यह 1 cm है ठीक है एक कैसे है एक्चुलिए क्या नीचे वाली साइड वन सेंटीमीटर दी गई थी तो इसके अधार पर हम इसको भी वन कह सकते हैं चुकि यह बराबर है तो पहले हम यह निकालेंगे ठीक है यह के लिए इधर साइड में आप कर लीजिए यहां परिमाफ कहीं भी साइड में ऐसे कर लिना यह सिक्वल ए प्लस भी प्लस एपांट टू यह फार्मूला होता है तीनों साइड को जोड़ देते हैं तो दो साइड आपका पांच पांच है है ग्यारा बटा दो होगा इकवल आपका 5.5 होगा सेंटीमीटर है ना देखो भाई यह समझों के नाम तो नहीं लिखे गए चाहो तो आप नाम लिख लो ए बी सी कुछ भी लिख लो तो यह क्या आगया यह आगया 5.5 अब पहली बुझा हम पांच माले दूसरी पांच माल क्योंकि हम पहला वाला को 5 माने हैं फिरियस कमान 5.5 दूसरी बुझा कमान भी 5 है फिरियस कमान 5.5 तीसरी बुझा कमान एक है ठीक है कलियर हलका तो चलिए दुड़ा दुड़ा के फटा फट इसको देखे यह 5.5 अंडरूट में ही रहेगा भी देखो यह साड़े 5 है इसमें से 5 घटेगा तो 0.5 बचेगा इसका भी वही हाल है और यह आपका 4.5 बचेगा इसमें काम मैं कर सकता हूं वो क्या है अगर 5.5 को हम ऐसे लिख दूँ देख रहो इसमें सर्माना नहीं है तेरा नाम दोखा रख दूं तो ना राज होगी क्या नहीं ना समझो 5.5 को अगर हम 11.05 लिखें तो कोई दिक्कत नहीं ना देखो 11 इंटू 0.5 ग्यारा पच्छे पच्पन एक अंग पर दसम्दों लगेगा फिर यह आजाएगा आएगा इसका कुड़ा करेंगे फिर यह आजाएगा यहनि हम इसकी जगह पे टोटल इसकी जग लो इनको इसी में निकाल लो लपेट के यह 0.5 दूसरा वाइसे लिख लो देखो 4.5 को हम कुछ लिख सकते हैं तो और मरोड के क्या लिख सकते हैं 3 into 3 into 0.5 इसको भी हम लिख सकते हैं चलो 0.5 into 3 into 3 बोलो लिख सकते हैं यानि हम 3 गुड़ा 3 गुड़ा 0.5 लिख सकते हैं क्योंकि तिन त्रिक करनों पचे 45 और एक अंग पर दसंबलो हो जाएगा 4.5 यानि 4.5 की जगह पे हम इतना लिख सकते हैं तो हमने क्या किया इस 4.5 की जगह पे हमने इसको इतना पूरा लिख दिया 0.5 को मैंने पहले लिख दिया बस ठीक है इस लिए लिखा क्योंकि इसका यह पेर बन जाएगा यह देखो बन रहा है किवल 11 का नहीं बन रहा है तो 11 अंदर में ही रह जाएगा बाकि 0.5 0.5 से एक एक पांच बाहर निकल जाएगा और एक तीन भी बाहर निकल ठीक है भाई या समझ रहे होना आप लोग देखो यहां पर सीखने की कोशिस करो तो देखो बाबू यहां पर समझो 0.5 इंटू 0.5 न और इंटू 3 तीन बात में कर लेना 25 यह 25 हो गया लेकिन यहां पर एक अंक पर दसम्लो था यहां पर एक अंक पर तो फाइनल में दो अं 0.5 बाहर आया दूसरे जोड़े से 0.5 बाहर आया तीफरे जोड़े से तीन बाहर आया और यह 11 अंदर में ही फासार आ गया अब देखो यह इतना आया था इन दोनों का तीन का भी से में गुड़ा कर्दू बाबू तो 25 यह 75 होगा दसम्लों अहीं तीन अंक पर रहेगा तो कर देर को चलो फटा फट देखो वर्गमुल निकालना आता है देखी जैसे 16 वर्गमुल 5 आता है वागविदी से कि यह 3.31 लाग भग में आएगा यह परोकसीमेट ठीक है एगदें 100 परसेंट एकूरेट वैलू नहीं है तो आपका यह फाइनल में जो आजाएगा 2.48 के सम यह आएगा न सेंटिमीटर स्कॉयर तो बाबु भाईया आपका यह पहले भाग का छेदरफल आ गया इसे कहीं लिख लो अभी बाद में काम लगेगा फिर इसी तरह से हम दूसरा तीफरा चवथा पाच्वा सबका निकालेंगे और सबका निकल जाएगा तो जोड़ देंगे और वह हमारा टोटल खागज का क्या हो जाएगा एरिया हो जाएगा जल्दी लिखिए मिटाइए मैं आगे बढ़ता हूं बहुत जल्दी करिए फास्ट वीडियो को रिज्यूम करके लिख लिजिए इसमें दूसरा भाग देखिए फिगर में दूसरे भाग का छेदरफल देखो बहिए बाबु दूसरा भाग एक आयत है एक रेक्टेंगल जैसे दिख रहा है न तो आयत का जो शेदरफल होता लंबाई गुड़े चोड़ाई होता है इसकी लेंग 6.5 सेंटीमीटर है इसी तरह से थार्ड भाग का भी एरिये निकालेंगे फोर फाइप सबका नि रृट्ड लिखिए तीसरे भाग का चेथर फ़ल बरबर को थीसरा वाल भाग आपको समझने लायक है यह थोड़ा सजादा समझने के लिए मांग रहा है आपको और यहां से मिला दो दो आपको ये एक संभाहुतर बुल्द रहा है यह भी मिल रहा है यही यह यह याइनि आ गया आघ्नना ये संबहुत इट पिर बुज चारू तरफ बड़ावर है इसमा इस सबाउस को पत कि चत्रेंगब का IN deficit आपां सब्सक्क्राइब थिए धान पडिज को आइनसे श्क्राइड यह ग्राल तक न'm दुन सब्सक्राय होता है ना चलो 3 into root 3 upon 4 into side देखो इसमें एक्चुली यह क्या है वन सेंटीमेटर है तो अगर यह वन है तो मुझे लगता है सब चारों तरफ वन होगा कि नहीं कुछ कोशिस करके बताओ अगर संभाव हुए तो क्या होगा कि वहाँ होगा ना अगर यह वन है जाहिर सी बात है यह भी वन होगा यह झाल करने पर तो देखो बच्चों साथियों इनका आप क्या करोगे हल करोगे तियो 5.19 आएगा लगभग गुड़ा करके देखलो पांतियां पंदराग 5,6,8,5,3,5,3,5,3,5,5,3,8, अब मल्टिपल करके देखो एक बार लेकिन ये तीन से गुड़ा हो रहा है पांच से कहा हो रहा है 3,3,9,3,7,21 और 3,3,2,5 टू डिजिट पे पॉइंट अपान 4 फाइनल में इनको कर लो तो 1.29 सेंटिमेटर आएगा बटा 1.29 सेंटिमेटर का स्कॉयर यह आपका तीसरे भाग का छेतरफल आ गया अब देखो अ किताब में दोनों भाग बराबर दिया है तीन भाग हो गया एक बाग फिर से कुश्चन देख लो एक बार फिर हम इसको भी करवा देते हैं कुश्चन देखो राधा ने एक रंगीन कागज से हवाई जहाज का चित्र बनाया था जैसा कि फिगर में दिख रहा है तो कुल प फट से नेक्स्ट लिखो चोथे और पाच्वे भाग का चेदर फल बराबर लिख लिए आपने फॉर और फाइप पार्ट का एरिया वएक इसको थोड़ा छोटा लिखेंगे तो बहतर आपको दिखेगा यहां बैने लिख दिया यह और फाइब भाग का एरिया इक्वल दे यहां पर देखो यह भी 90 बन रहा है तो समकॉन त्रिबूज का चेदर फल एक बटा दो आधार गुड़े उचाई यहनि बेस इन्टू हाइट होता है ना ठीक है ओके वन अपन टू बेस बेस इसमें क्या है दिख रहा है आपको कुछ सिक सेंटी मेंटर दिया ना बेस यह सिक सेंटी मेंटर दिया था हाइट कितनी है का 1.5 है कुछ और है है यह बेस था आपका यह हाइड थी 1.5 सेंटिमीटर तो यह 1.5 सेंटिमीटर इनको आप डिवाइड करोगे थ्री आएगा थ्री का इसमें मल्टीपल करोगे तो यह 4.5 सेंटिमीटर का इसक्वाइर यह अपका कौन सा आ गया अब पॉइंट 5 सेंटिमीटर स्कॉयर अभी तक क्या आया अगा सुनो पहले यहां सुनो अभी जो एरिया आया है वह सही है सबकुछ ठीक है चार और पांच दोनों का हमें करना था लेकिन अभी एक का एरिया और चूंकि दोनों भाग बराबर हैं सबकुछ सेम हैं दिन को इसे हम डबल कर देंगे ठीक है नीचे लिखिए इस लिए चौथे वा पाचवें भाग का छेत्रफल इक्वल टू इंटू 4.5 तो देखो बेटा आपका यह 9.0 सेंटिमीटर का स्कॉयर आ जाएगा यह दोनों का आ गया ठीक है क्यूंकि हमें पूरे नीचे लिख लो लिख अधा हम सभी पांचों भाग का छेत्रफल निकालकर उन्हें जोड़ देंगे अधा हम सभी पांचों भाग का छेत्रफल निकालकर उन्हें जोड़ देंगे ठीक है तो नीचे लिखिए एक बार फिर से लिखिए जहाज में पर्यूक्त कुल कागज का छेदरफल बराबर सब जोड़ेंगी जितना भी दिया बच्चा फटा फटेट कर लो चल दिसे पहले भाग का भी आया था पहले भाग का एरिया 2.48 आया था नहीं मिल रहा देख लो पीछे पलटके दूसरे भाग का बाबू 4.50 आया था तीसरे भाग का एरिया अगर तुम देखना चाहो तो 1.29 आया था और चौथे भाग का अगर एरिया देखो तो 9 cm आया था आया था ना फटा फटा पटा मुझे यह आया था ना इनको क्या करोगे सब को जोड़ डालो तो 19.7 cm स्क्वार आएगा लगभग में अप्रॉक्सिमेट आएगा अभिकाज यह लगभग में यह प्रॉक्सिमेट इस लि नहीं है ठीक है क्योंकि कोई भी जो नाट परफेक्ट स्कॉर एंड़ परफेक्ट क्यूब नंबर है उनका वर्गमूल अगर एक दम 100% सही निकालो तो बहुत ताइम लगएगा बहुत लंबा हो जाएगा तो वह लगभग में लिखा जाता प्रॉक्सिमेट लिखा जाता इस तरह से बच्चा आपका यह कोश्चन खतम हो गया किसी को कुछ भी डाउट है तो बता तो कुश्चन नमर फॉर आपके सामने देखिए ध्यान से देखिए कह रहा है कि एक तिर्भूज और एक समांतर चत्रभूज का एक ही आधार है यानि एक ट्राइंगल है और एक प समांतर चत्रभूज की भी बुजा दी गई है 28 सेंटिमेटर के आधार परिस्थित है तो उसकी संगत उचाई ग्यात कीजिए यह नि हाइट ग्यात करनी यह जो आपको दिख रहा है बहुत ही सिंपल सा है देखो मैं आपको फिगर दिखा रहा हूं यह रियल वाला यह क्या अंगल बनाया पर आपको दिख रहा है इसका 28 सेंटिमेटर है ना यह तो कह रहा है अगर इधर 28 है तो उधर फाइट भी क्या होगा 28 ही होगा वैं सिंपल सी बात है क्यों होगा कि नहीं बताओ यह आप सबको पदा है ना अगर नीचे 28 है तो यह ऊपर भी 28 ही होगा नहीं दिया है तिर्भूज का छेत्रफल बराबर तिर्भूज का छेत्रफल बराबर समांतर चत्रफूज का छेत्रफल लिखने के बाद क्या लिखोगे देखो साथी पहले इसमें हम तिर्भूज का छेत्रफल फाइंड कर लेंगे ठीक है तिर्भूज की हमें तीनों साइट दी ग तिर्भूज का छेत्रफल बराबर देखिए इनकी साइड था वाला गलग साइज की है तो ऐसी थिती में यह लगता है हिरोन फार्मूरा अगर इनकी साइड इक्वल होती या फिर यह समकौंट तिर्भूज बनता तो फिर कुछ और होता लेकिन इसमें हिरोन सुत्र ही के लिए हमें यस चाहिए यस मतलब सेमी परिमिटर इसको किसी साइड में निकाल लेते हैं ठीक है यह सिक्वल होता है यह सूत्र होता है ठीक है तो तीनों भूजाएं क्या है 26 तीस और 28 रख दीजिए 23 प्लस 28 बटा दो यहां पर थोड़ा ध्यान देना यह 28 है मतलब 28 क्या सब्सक्राइब दो कितना मैं और टीफोर अपारनटू सै को एकषार एक वोर्टी टू सेंतीमेटर कि नाया नहीं ह lire अभी यहां पर आपका फौर्टी 42 आजाएगा तो यह आपका हो जाएगा 42 42-26 यह 42-28 यह थार्टी कर तो पहले चुकि हमने जैसे माना था बाकी कोई फरक नहीं पड़ता है ॥ॐ उन्टी emeet इनको आपसमें क्या करेंगे करेंगे घटाएंगे और फिर इन्हें चाल करेंगे कितना आएगा खिश्यста a यह चौना उनकी यह दो इसमसे 26 खटा ओगे तो किटना हाएग गाश्यां आप लोग जानते वो च्यंकि सगया अच्चहे और 30 माए से हए डो गया एक इसमें से तaldo करने पूरे के इसमें कर सकते हैं इनको हम तोड़ सकते हैं चोटे-चोटे कि क्या कि 16 को क्या लिख सकते हैं देखाना लिखना इसे लिखने फॉर इंटू-फॉर चलो इसको हम छे गुड़े 2 ले और यह 14 को हम लिख सकते हैं दो गूड़ा साथ इनका पेर बनाके देख लेते हैं एक सिक्स कभी एक पेर बन जाएगा क्योंकि दो बार चे हैं दू कभी देखो एक या और साथ कभी बन जाएगा यानि सब का पयर बन रहेगा देखो तो अधाना जाएगा करके डेंगipping अधाKY नवार्ल सिंपल यह फिर एक अच्छा सा लेखो इसे लिए वं शींटो फोर कंटी चंग बाई यह बाट अधू न J है और यह स्कॉाइर में रहेगा क्योंकि क्या है अर्या है कि यह स्कॉर्ण तें सो छिए स्टीमिट्र का स्कॉर यह अंसर आ गया और गमुल निकालने का तरीका था मैंने इनके इनकी क्या किये अलग-अलग तुकडे कर दिये ठीक है 7 कर दिये ठीक है इसको जल्दी उतारीए में मिटाता हाओं अब क्या करना है इसी में रख देना है तिर्भूज का छेत्रफल समांतर्य쪽 चत्रफल के चेत्रफल के बराबर था तो हम तिर्भूज चेत्रफल की जगह पे यहां 336 रख देंगे समांतर चतुरभूज का सूत्र लगा देंगे वह सिंपल सा है चलो जल्दी करो परलोग्राम को फर्मुला लगाओ देखिए यहां पर एक चीज़ आपको समझ के चलना है कि जो परलोग्राम है वह एक परकार सी रेक्टेंगल मानों यह रेक्टेंगल जैसे तो दिख रहा न आपको इसमें भी वही सारे गुण होते हैं लगवग कुछ चीज छोड़ दिया जाए तो क्या करेंगे तिरभूज चीज चित्रफल 326 cm2 आया था इसका एरिया के आगे जनते हो क्या होता है बेस इंटु पर्पेंटिकुलर ना आधार इंटु लंब यही ऌता है कि कुछ और होता है बोलो बेस इंटु पर्पेंटिकुलर यानि बी इंटु पी कर सकते हैं लिखिए हिंदी में लिख लो अधार गुड़े उचाई थाना कि अधार गुड़े उचाई यही तो होता है कि शुत्र जानते हो न इसका चलो तो 334 देखो बाबु इसमें कुछ दिया है हमें का दिया है अधार दिया था फाई 28 देखो कहीं दिया था का लिए थाना कि बेश 28 दिया है यह यह कुद दिया है 28 हमें यह फाइंड गाना था ना तो चलो कर लो तो देखो बाबु यह इधर आएगा 28 भाग में हो जाएगा इसको आप काटोगे डिबाइड करोगे तो हमें लगता यह कट जाएगा कि इतनी बार जाएगा पहले चार से काट लो चार सते 28 यह चार से कट जाएगा चार अथे 32 और चार चोगा 16 यह चार सकते हैं कि जो चाही कितना आई 12 cm ठीक है ठीक है ठीक है बाबु समझ में आया तो यह आपका इंड हो गया कोई सिखाया था कुछ भी कहना दो बोलो कमेंट करके बताओ जड़ से चलो नेक्स्ट कुश्चन दिखाते हैं उसके पहले अगर आप हमें यूटूब यह फोर तक आपने कर लिया था फाइप और शिक्स मैं आपको होमवर्क दे रहा हूं आप लोग इन्हें ट्राई करना गार ठीक है इसक्रीन पे दिख रहा है ना फाइप और शिक्स आप इसे होमवर्क कर ले ना तो सेबन नंबर में बताने चल रहा हूं कोईश्चन ध्या इस फिकर में अभी मैं आपको इस फिकर को और अच्छे से दिखा देता हूं यहाँ पर देखो यह एक परकार का कागज यह है जिसमें है कि यह है दूसरे में ख़च है यह दूसरे इसका कलर कुछ अलग है और था 9 टीन परकार के कागज है एक परकार का यह सीगेंड वाले दो नों में आगे वाले में अब आगे क्या कहता है जरा फ्यान दो कि ना पतन का उपरी भाग 32 मेटर बिकर्ण का इक वर्ग है जो उपरी भाग है उसका वो 32 32 cm का क्या एक विकर्ड है एन डाइगोनल है तो यह आपका क्या 32 cm है मोटा मोटा अगर हम बात करें इसका नाम लिख दें तो अगर बीच में यहां पर हम लिख दें तो आपका और बी कितना है यह मैं आपको समझाने के लिए लिख रहा हूं ठीक है आगे देखो पहरा निचला भाग 6 cm 6 cm और 8 cm भुजाओं का एक संदुबाह उत्रबुज है तो ग्यांत कीजिए परतेक सेट में परियुत किया गया कागज कितना है नीचे का जो भाग है वो 6-6 cm का है यह 8 cm का है मने लिख दिया चलिए कर लेते हैं बहुत ही आसान है सभी का अलाग अलग इसमें find करना है simple साश्य लिखिए देख़िए इससे समझो पहले भाग का न्यो हो बाबू दूसरे बिख सबढ़ हो गा〜 क्यों कि दोनों समान बेस पर ना है यह दोनों में common हैं इस वाले के लिए इस वाले के लिए भी और अगर यह बिक तो यह पी क्यों भी तो 32 होगा तो आपका ओपी शोला होगा और वक्यू भी क्या होगा शोला होगा है रिटो ना तो बहुत से समान बेस पर बना है इसका पर पेंडी कुलर यानि लंब जो है वो भी दोनों में 16-16 बराबर है तो यानि कि पहले दूसरे के क्या होंगे जो एरिया होंगे वापज में equal होंगे तो लिखो पहले भाग का छेत्रफल बराबर दूसरे भाग का छेत्रफल लिख लिख्ले Bracoat में चाहे तो कारण भी लिखरो Bracoat में region लिखरो क्योंकि दोनों समान बेस पर बने हैं और इनकी लंबोद भुजाएं भी समान है बराबर है तो साथियों यहाँ पर देखो अगर हम इसे एक तो आप क्या मनें पहले वाले भाग का अगर आप निकालोगे इसमें फरस्ट वाले भाग का Cancer आ तो आप क्या लिखोगे आता है पहले भाग का छेतरफल क्या हो जाएगा फार्मूला लगाओ फटाफट वन अपान टू बेस इंटू परपेंडिकूलर यही तो होता है यानि आधार इंटू उचाई यही होता है लगा दो फटाफट चलो यहां पर ऐसे एरो बना लो तो इस है ना यह भी बेस तो इसमें कह रहा था 32 अभी करना और उचाई कितना है 16 क्योंकि यह क्या हुआ आधा आधा डिवाइड है तो आप कह सकते हो ओ पी कितना है और ओ क्यू भी 16 मिनको आप कार्दो 16 लाएगा 166 जा 256 सेंटीमीटर का स्क्वायर यानि आप कह सकते हो कि पह पहले भाग का चेत्रफल फिर यहां लिखोगे इस लिए दूसरे भाग का चेत्रफल बराबर यह भी हो जायागा 256 सेंटीमीटर स्क्वायर क्लियर आप क्या करोगे भाई नीचे लिखो तीसरे भाग का चेत्रफल बराबर इसको लिख लो कहीं मैं मिटा रहा हूं क्योंकि मुझे उपर आपको इसमें हिरोन फार्मूला बताना पड़ेगा जल्दी लिख लो फटा फट जल्दी करो भई लिख लो बच्चों नाम की पीछे ने परिसान रहो मैं सब का नाम देख आओगे हिरोन फार्मूला ठीक है हिरोन फार्मूला ही होता है न यस इंटू यस माइनस ए यस माइनस भी यस माइनस सी सबका कमेंट मुझे दिख रहा है संजे कुमार ओनली फनी बेडियो और कौन है भईया पटे राचल मोहित कुमार मोहमत सहिल और पराची परदीव ठाकुर जो रोज जुड़ता है न कलास में उसका नाम हम बोलते हैं जो कभी कभी आता उसका नहीं आओ देखो यहां पर प यह का मान निकाल लो ए और बी और सी तीन भुझा हैं दोनों को छे छे मानलो एक को आठ मानलो तो छे छे बारा आठ बीस बराबर दस सेंटीमीटर यानि यह की बहलू कितना आई भाया 10 सेंटीमीटर आ गई तो चलो बाबू कर लो यह की जगा पर क्या रखोगे 10 10 माइनस एक की जगा पर छे 10 माइनस बी की जगा पर भी छे 10 माइनस सी की जगा पर आठ इसमें कोई दिक्कत नहीं न क्योंकि दो भुजाएं छे छे हैं एक आठ है चलो ओके डन दवड़े रो भई यह ट्यान इंटू इसको घटाओ कि चार आएगा यह भी चार आएगा यह दो आएगा ठीक है भाई साहब क्लियर देखो बाबू फोर का वर्गमूल दो आएगा एक काम आभी और आगे आप कर सकते हो एक काम कर लो कर चार को हम पहले लिख सकते हैं और सको हम दो 10 को हम 5 गुड़ा 2 लिख दे रहें समझो यह 10 को हम 5 गुड़ा 2 लिख देते हैं इस 2 को वैसे लिख लेंगे इसका जोड़ा बन गया इसका भी जोड़ा बन गया बोलो बन गया न तो एक जोड़ा से गिंती बाहर निकल जाएगी तो यह 4 बाहरा जाएगा इसमें से 2 बाहरा जाएगा 4 इंटू 2 अंडर रूट 5 अंदर में बच जाएगा तो बाबू क्या हो जाएगा आपका 8 इंटू अंडर रूट 5 ना रूट 5 का मान रख दोगे आप क्योंकि आपको आंसर निकालना है एक जग ना तो 2.24 इंटू यह कितना हो जाएगा इसका मान रखना है ना इसका मान रखना है रूट 5 का तो 2 इंटू 2 2 4 संथिंग आता है ना ऐसे कुछ आता है ना तो यह हो जाएगा आपका लगभाग सेंटीमीटर का स्कॉयर 17.92 सेंटीमीटर का स्कॉयर लगभग एप्रॉक्सिमेट क्योंकि यह कोई 100 परसेंट एकुरेट वैलू नहीं होती रूट वाली इसमें किस्यू को कोई डाउट है तो कमेंट करो नहीं संकोच फटा फट बोलो मैं सामने से हट रहा हूं हील रहा हू बहुत जल्दी ही फटा फट